नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Embarkation हेडक्वार्टर कोलकाता के बारे में, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आती है। और ये Embarkation जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में है। इसके ऊपर नई एक वैकेंसी है जिसके बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। 10th पास और 12th पास जो भी कैंडिडेट हैं वो आवेदन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों मेल और फीमेल दोनों के लिए, हालांकि इसमें जो है वह फीमेल की कोई पोस्ट जो है वह नहीं आई है, लेकिन फीमेल भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे दोस्तों बात करूँ अगर तो इसके लिए लास्ट डेट जो है मात्र 21 दिन का रखा गया। प्रोसेस आपको पूरी जानकारी दे देंगे। पोस्ट की बात करें तो क्लर्क की पोस्ट है, एमटीएस की है, और यहाँ पे वॉचमैन की पोस्ट देखने को मिलेगी आपको, सफाई वाला की पोस्ट मिलेगी, कुक की यहाँ पे पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, और साथ में हाउस कीपर की भी पोस्ट आपको इसमें दिए गए हैं। तो ये तमाम जो है पोस्ट हैं जिसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। एज आप लोग का 18 से 25 साल तक जो है रखा गया है। प्रॉपर जानकारी आपको मिलने वाली है। बस आगे बढ़े उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। प्रॉपर आपको ए टू जेड जानकारी दे दूंगा, कैसे कहाँ से आपको और किस तरह से अप्लाई करना है। ये ऑफलाइन फॉर्म है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। फीस आपकी इसमें नहीं लगती है, सभी जानकारी आपको मिलेगी। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देते हैं तमाम जानकारी डिटेल में। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से ये जो नोटिस निकाली गई है और ये Embarkation हेडक्वार्टर कोलकाता की है। यहाँ पे लास्ट डेट आप लोग को बताया गया कि आपका जो ये नोटिस निकला है उस दिन से 21 दिन के अंदर आपको ये फॉर्म जो है वो ऑफलाइन भरनी है। इसमें पोस्ट है आपकी जो है टैली क्लर्क की, एमटीएस यानी कि वॉशरमैन की, वॉचमैन की, और तीसरी आपकी जो है एमटीएस सफाई वाला की पोस्ट है। चौथी आपकी जो है कुक की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, और पांचवी आपकी जो है यहाँ पे वह देखने को मिलेगी हाउस कीपर की। तो हम प्रॉपर जानकारी आपको देंगे दोस्तों टैली क्लर्क की। तो दोस्तों इसमें दो पोस्ट आपके निकले हैं, जिसमें से जनरल के लिए एक पोस्ट है, दूसरी आपकी जो है ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए है। ये कैटेगरी वाइज वैकेंसी दी गई है। यहाँ पे जो है वैकेंसी आपकी जो है वह Embarkation जो हेडक्वार्टर है वहाँ पे आपकी जॉब होगी कोलकाता में, और पे स्केल पे मैट्रिक्स 2 से यहाँ पे आपकी सैलरी स्टार्ट होगी। अगर बात करें एज जो है इसमें एज की, तो 18 से लेकर 25 साल तक कोई भी कैंडिडेट है, मेल या फीमेल, वो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं या ओबीसी से, तो एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें जो एजुकेशन Qualification है तो आपका 12th पास होना आवश्यक है। साथ में यहाँ पे जो है desirable 3 years experience in जो शिपिंग एंड अकाउंटेंट वर्क के लिए यहाँ पे रखा गया है। देखिए डिजायरेबल यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी आप आवेदन कर सकते हो, नहीं है इसके अलावा भी आप आवेदन कर सकते हो। लेकिन जिनके पास एक्सपीरियंस होगा उनको पहले प्रेफर किया जाएगा इस वैकेंसी के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सेकंड पोस्ट है आपका वॉचमैन की, तो इसमें 4 पोस्ट हैं जो कि सभी कैटेगरी में जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी सभी में जो है बांटा गया है एक एक पोस्ट।
और इसमें भी आपकी जो है वह मैट्रिक पास जो कैंडिडेट हैं वो आवेदन कर सकते हैं। साथ में कहा गया है कि वॉचमैन की जो है वह ड्यूटी आप जो है एक साल तक जो है कर रखे हो, अगर एक्सपीरियंस है तो आप आवेदन कर सकते हो। आप लोग को पता है एक्सपीरियंस आसानी से बन जाती है ये सब पोस्टों के लिए, तो आप बनवा के आराम से आवेदन कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं सफाई वाला के लिए, ठीक है, जो सुपर होते हैं उनके लिए इनमें तीन पोस्ट है, जिनमें जनरल के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक है और जनरल के लिए एक और है, यानी कि जनरल के लिए दो है और ओबीसी के लिए एक पोस्ट दिया गया है। इसमें आपकी पे मैट्रिक्स वन से जो है वह सैलरी स्टार्ट होगी। और आपका जो है यहाँ पे दोस्तों जो एज होगा वो सभी पोस्टों के लिए एक समान होगा। यहाँ पे मैट्रिक पास यहाँ पे भी मांगा गया और वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ में दोस्तों कुक की अगर बात करें तो कुक के लिए तीन पोस्ट आपके दिए गए हैं, जिनमें से दो पोस्ट आपकी जो है वह यूआर के लिए है और एक पोस्ट आपकी ओबीसी के लिए है। और यहाँ पे आप लोग का जो है फिर से मैट्रिकुलेशन अगर आपने कर रखा है तो आप आवेदन कर सकते हो। और यहाँ पे जो है कहा गया है कि नॉलेज होना चाहिए इंडियन कुकिंग का, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इसमें किसी तरह की कोई एक्सपीरियंस मांगा नहीं गया है, सिर्फ आपके पास जो है यहाँ पे वो कहा गया है कि अगर आपके पास नॉलेज है इंडियन कुकिंग का तो आप आवेदन कर सकते हो। हाउस कीपर की बात करें तो इसमें एक पोस्ट दिए गए हैं, जिसके लिए आपकी जो है यहाँ पे वह मैट्रिकुलेशन पास जो भी कैंडिडेट हैं वो आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पे उसके लिए जानकारी दी गई है। तो ये तो रही पोस्ट की बात। अब यहाँ पे एज, जैसे मैंने बताया, एज तो आप लोग का अठारह से पच्चीस तक लगने वाला है। एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी, जो एस सी एस टी वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए पाँच साल की छूट, ओबीसी वालों के लिए तीन साल की छूट यहाँ पे दी जाती है। दोस्तों इसमें इंटरव्यू आप लोग का नहीं होगा, सिलेक्शन जो है वह रिटन एग्जाम और आपका जो है स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट कह सकते हैं, इसके आधार पे आप लोग का सिलेक्शन किया जाएगा। आप लोग को फॉर्म जो है कहाँ भेजना है और कैसे भेजना है वो भी मैं बता दूँ। यहाँ पे फॉर्म आपको जो जो लास्ट इसकी जो पाँच फरवरी से आपको एज को जो अपना डेट है वो काउंट करना है, इससे इक्कीस दिन जोड़ के आप देख लीजिए, इस दिन तक आप जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, भर सकते हो। किस एड्रेस पे भरना है तो सबमिशन ऑफ द एप्लीकेशन यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। एड्रेस दिया गया है, ठीक है, कमांड जो यहाँ पे कमांडेंट दिया गया है, embarkation headquarter twenty two hundred forty six और ए जे सी बोस रोड, इस तरह से जो भी यहाँ पे एड्रेस है उसे आपको जो है वह नोट कर लेनी है और इसी पे आपको भेजना है, ठीक है। लिफाफ आपको कहाँ से मिलेगा पते पता है आप लोगों को, लिफाफ कहाँ से आप लोग को लेना है। और साथ में एप्लीकेशन जो फॉर्म होगा उससे जो है इस तरह से आप लोग को जो है प्रिंट करवाना है, ठीक है। यहाँ से जो है जो है application for the post of recruitment of Group C civilian for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम आपको लिखना है और यहाँ से आपको जो है वह प्रिंट करवाना है नीचे, ठीक है। ये जो दिया गया है यहाँ तक आपको प्रिंट करवा लेना है, ठीक है। तो ये प्रिंट करवा के निकाल लीजिएगा और ए फोर साइज फोटो पेपर पे और इस तरह से यहाँ पे सारा कुछ कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कहा गया कि अप्लाइड सिंगल एंट्री वन, ठीक है, एक ही पोस्ट के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसका आपको नाम यहाँ पे लिखना है, किस कैटेगरी से, general, OBC, S C, S T, E S M, वो आपको यहाँ पे डाल देनी है। उसका प्लेस अप्लाइड फॉर, कहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बहुत सारे जो अलग अलग दिए गए हैं। जो यहाँ पे Embarkation हेडक्वार्टर कोलकाता है उसके लिए है, फिर यहाँ पे दिया गया है देख सकते हैं दो सौ चौंतीस ट्रांसिट कैंप मेल फाइव सिक्किम वन, इस तरह से। तो इसमें से आपको जो भी जिस भी पोस्ट पे अप्लाई करना है वहाँ के लिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको लिख देनी है, ठीक है। लिखते ही आप लिखने के बाद जैसे ही आप नीचे आओगे तो यहाँ पे जो है नेक्स्ट आपको जो है वह देखने को मिल जाएगा। अपना नाम लिखना है ब्लॉक लेटर में, फादर्स का नाम लिखना है, पिताजी का, उसके माताजी का नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ आपको जो आपका जो भी है वो आपको दे देना है, उसका एज आपका जो है वह क्लोजिंग डेट, ठीक है, जो आपका मैंने बताया था ये पाँच फरवरी को आया है फॉर्म, और उस दिन से प्लस कर लीजिएगा आप इक्कीस दिन, यानी कि ट्वेंटी सिक्स को ये जो है वह लास्ट होगी। तो लास्ट दिन से ही आपको एज का कैलकुलेशन करना है एज से, और जो भी आपका एज बनता होगा वो लिख देना है यहाँ पे। उसके आपको एजुकेशन Qualification यहाँ पे लिख देनी है, फुल पासपोर्ट जो आपका पोस्टल एड्रेस होगा, ठीक है, वो आपको दे देना है। उसका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो भी है वो देना है, परमानेंट एड्रेस है वो दे देनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी जो है वह मैरिटल स्टेटस में आते हैं, तो यहाँ पे आपका जो भी मैट्रिक पास या इंटर पास जो भी देते हैं वो आपको सारा कुछ यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे किस बोर्ड से आप पास किए हैं वो लिख देना है, कितना मार्क्स आपने जो है गेन किया वो लिखना है, कितना मार्क्स आपको आया है, ठीक है। उसके बाद परसेंटेज क्या निकल के आती है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। अगर किसी तरह की जो है वह अदर टेक्निकल या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे उसे जो है वह एंट्री कर सकते हो, अन्यथा छोड़ भी सकते हो, ठीक है। तो ये तरह ही जानकारी आपको फॉर्म भरने की। उसके बाद जो है आपका जो भी डेट को फॉर्म भर रहे हो उसे लिख देना है, जिस जगह से आप भर रहे हो वो यहाँ पे लिख देना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है कि कैंडिडेट को कहा गया कि एक सिग्नेचर कर देनी है, जो भी आप सिग्नेचर हिंदी या इंग्लिश में करते हो वो करके, और इसे जो है आपको जिस एड्रेस पे मैंने बताया था उस एड्रेस पे आपको भेज देनी है, ठीक है। और वो जो है आपको ये सिलेक्शन मैं बता दूँ, पहले ही बता दिया, एग्ज़ाम को रिगार्डिंग होगा और आपका ट्रे, जो ट्रेड टेस्ट होगा वो होगा, लेकिन तीन से चार दिनों में आपका ये सिलेक्शन प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाएगी और वहीं पे आपको रह के और सारा कुछ करवाया जाएगा। इसके लिए आपको जो है वह संस्था की तरफ से कोई जो है एक रुपया भी चार्ज नहीं देना होगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आती है, अगर किस तरह की इसमें जो है अभी भी शंका है, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।